नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरी आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, जब आप Zomato ज्वाइन करते हैं उस टाइम कुछ onboarding fees या कुछ हमें joining fees देना पड़ती है, उसको आप कैसे रिटर्न ले सकते हैं। और जब आप Zomato की नई आईडी बनाते हैं तब उसमें Zomato कंपनी कुछ आपको joining bonus देती है और उस बोनस से आप कैसे जो आपकी joining fees है Zomato की उसको आप रिकवर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को।
अब दोस्तों, स्क्रीन पर आप जो फ़ीस देख पा रहे हैं वह Zomato कंपनी की onboarding fees है। यानी कि जब आप Zomato कंपनी की आईडी बनाते हैं, Zomato को ज्वाइन करते हैं, तब यह फ़ीस आपको पे करनी होती है। इसको दो तरीके से आप पे कर सकते हैं। एक बार में भी आप पे कर सकते हैं फुल अमाउंट जो कि बारह सौ अस्सी होता है, और इसको आप इंस्टॉलमेंट में भी पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, इंस्टॉलमेंट वाला ऑप्शन ज़्यादा बेटर रहता है क्योंकि इसमें स्टार्टिंग में आपको छः सौ रुपये देना पड़ते हैं, फिर बाकी हज़ार रुपये आपको साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ और टू फिफ्टी रुपीज़ इस तरह से तीन हफ्ते में आपके इंस्टॉलमेंट में कटते रहते हैं। तो एक बार में आप छः सौ दे के Zomato का काम स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपको काम अच्छा लगेगा या आप इस काम को कर पाएंगे तो अच्छा है। और बहुत लोग ऐसे रहते हैं दोस्तों कि फ़ीस देने के बाद फिर काम नहीं कर पाते हैं उनको, या फिर उनको काम नहीं जमता, वह कोई दूसरा काम करना चाहते हैं, Zomato को छोड़ना चाहते हैं। तो काफ़ी लोग बोलते हैं भाई हमारी फ़ीस कैसे रिटर्न होगी। तो जो एक बार आप फ़ीस दे देते हैं वह रिटर्न नहीं होती है। तो जो इंस्टॉलमेंट वाला ऑप्शन है वो आपके लिए ज़्यादा बेटर है। पहले आप छः सौ रुपये दें, Zomato का काम क्या है या किस तरह Zomato में ऑर्डर डिलीवर करते हैं वो देखें, उसके बाद आपको काम अच्छा लगे तो आप कंटिन्यू रखें और जो वहाँ की फ़ीस है वह हर हफ्ते इंस्टॉलमेंट में कटती रहेगी। तो दोस्तों, ये तो था Zomato joining fees का क्राइटेरिया। अब मैं आपको दिखाता हूँ joining bonus हमें कैसे मिलता है। तो दोस्तों, joining bonus देखने के लिए हमें चलना होगा Zomato delivery ऐप के अंदर। तो फटाफट से मैं Zomato delivery ऐप को ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों, अभी मैंने कर लिया Zomato delivery ऐप को ओपन। अब दोस्तों, आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप नीचे देखेंगे आपको joining bonus का एक ऑप्शन नज़र आएगा जब आपकी आईडी ज्वाइनिंग के बाद चालू हो जाती है तब। और ये ऑप्शन जब ही दिखाएगा जब आपकी आईडी किसी Zomato delivery के बंदे के द्वारा रेफ़र किया हुआ होना चाहिए। पचास ऑर्डर पे आपको पाँच सौ रुपये और, और वन फिफ्टी ऑर्डर पे आपको दो हज़ार रुपये यहाँ पर शो हो रहा है, जो कि मैंने कल ही कंप्लीट किया हुआ है। और मैंने Zomato कंपनी को सोलह सौ कुछ रुपये फ़ीस दी है और मैंने दो हज़ार रुपये Zomato कंपनी से वापस ले लिया है। यानी कि मेरी जो फ़ीस थी वह मैंने सारी रिकवर कर ली है। अब मैं भले ही Zomato का काम बंद कर दूं तो मुझे उससे कोई समस्या नहीं होगी। जब भी आप Zomato को ज्वाइन करें तो जो Zomato में पहले से काम कर रहे हैं उनसे आप सलाह लें कि भैया हमें Zomato में ज्वाइन करना है, आप हमें रेफ़र कर दो आपकी आईडी से या किसी और की आईडी से, ताकि हम Zomato का जो joining bonus है वह हम ले सकें। और जो पहले से Zomato में काम कर रहे हैं वह आसानी से आपको रेफ़र कर देंगे, क्योंकि रेफ़र करने का भी उनको कुछ ना कुछ बेनिफिट मिलता है। अगर आपको दो हज़ार रुपये मिलेंगे तो करीब करीब बारह सौ से अठारह सौ रुपये उनको भी मिलेंगे, जिससे कि आप Zomato में आईडी बना पाएंगे। और जो joining bonus है उसको आप एक सौ पचास ऑर्डर कंप्लीट करने के बाद अर्न कर सकते हैं, जिससे आपकी जो onboarding फ़ीस है, joining fees है, वह रिकवर हो जाएगी। और रिकवर करने के बाद अगर आपको Zomato का काम नहीं जमता है तो आप बिल्कुल इसको छोड़ सकते हैं और इसको आप पार्ट टाइम फिर बाद में करना चाहें तो पार्ट टाइम भी कर सकते हैं। दोस्तों, जो joining bonus रहता है उसको प्राप्त करने के लिए हमें यहाँ पर Zomato कंपनी 21 दिन का टाइम देती है, यानी कि 21 दिन के अंदर आपको 150 ऑर्डर कंप्लीट करने रहते हैं, जो कि आसानी से कंप्लीट हो जाते हैं। हमारे यहाँ भोपाल में स्ट्राइक थी और मैंने पाँच छः दिन काम नहीं किया, फिर भी मैंने जो 150 ऑर्डर हैं उनको कंप्लीट कर लिया है। यानी कि आप भी अगर आपको 21 दिन का समय मिलता है तो आप पाँच दिन काम नहीं करते हैं, तब भी आप जो 150 ऑर्डर हैं उनको कंप्लीट करके दो हज़ार रुपये आसानी से अर्न कर पाएंगे। बाकी मैं आपको जो मैंने ऑर्डर कंप्लीट किए हैं, कितने दिनों में किए हैं, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये ऑर्डर जितने भी हैं मैंने करीब दो हफ्ते में कंप्लीट किए हुए हैं 150 ऑर्डर। देखिए, ये मेरा अभी जो करंट का वीक है, आठ आठ फरवरी से चौदह फरवरी, ये अभी चल रहा है। आज की डेट में मैं काम पर गया था, मैंने ज़्यादा पैसे नहीं कमाए हैं, ओनली पचास रुपये कमाए हैं। बाकी जो पंद्रह सौ रुपये आप देख पा रहे हैं वह joining bonus आज ही मिला है मुझे सुबह में। तो आठ फरवरी से चौदह फरवरी के बीच मैंने आठ से लेकर बारह तक अच्छा काम किया, जिसमें मैंने जिसमें मैंने तिहत्तर ऑर्डर कंप्लीट किए हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। उसके पिछले वाले हफ्ता में चलते हैं हम, एक फरवरी से सात फरवरी में आप देखेंगे तो मैंने चार फरवरी और छः फरवरी को ही काम किया था, जिसमें तेईस ऑर्डर कंप्लीट किए थे। यानी कि मैं इस हफ्ते में अच्छा काम नहीं कर पाया था, क्योंकि इस वीक में भोपाल में Zomato की स्ट्राइक हो गई थी, तो चार और एक पाँच दिन काम बंद रखना पड़ा था। उसके बाद जब मैंने Zomato की आईडी बनाई थी पच्चीस जनवरी से इकतीस जनवरी के बीच, तो उस हफ्ता को मैं आपको दिखाता हूँ उस हफ्ते में मैंने कितने ऑर्डर कंप्लीट किए। इस हफ्ता में आप देख पा रहे हैं मैंने लगभग सभी दिन काम किया था और इकतीस तारीख को मेरी जो थ्री फिफ्टी रुपीज़ इंस्टॉलमेंट कटनी रहती फ़ीस की, वह कट गई थी। जैसा कि आप देख पा रहे हैं onboarding fees instalment three fifty rupee starting के हफ्ते में कट गई थी। बाकी जो पाँच सौ रुपये पचास ऑर्डर पर मिलते हैं joining bonus के, वह मैंने पहले ही हफ्ता में कंप्लीट कर दिए थे, तो मुझे पाँच सौ रुपये पहले हफ्ते में मिल गए थे। तो आप देख सकते हैं पहले हफ्ते में मैंने साठ ऑर्डर कंप्लीट किए, दूसरे हफ्ते में तेईस ऑर्डर कंप्लीट किए और अभी जो करंट का हफ्ता है उसमें मैंने तिहत्तर ऑर्डर कंप्लीट कर लिए। तो दोस्तों करीब करीब सोलह सत्रह दिन मैंने यहाँ काम करके मेरा जो वन फिफ्टी ऑर्डर है उसको कंप्लीट करके मैंने जो मेरा पूरा joining bonus है दो हज़ार रुपये उसको मैंने ले लिया है। और पे आउट में जाते हैं हम तो मेरा जो पिछला हफ्ता है उसमें लगभग अच्छे खासे पैसे यहाँ मेरे बन गए हैं। यानी कि दोस्तों अगर आपके पास कोई काम नहीं है, आप अगर घर पे बैठे हैं तो आपको Zomato ज्वाइन कर लेना चाहिए। जब तक कोई काम नहीं मिलता है तब तक इस दो तीन सौ चार सौ रुपये आसानी से कमा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आशा करता हूँ मैं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको किसी प्रकार की समस्या होती है आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर आप मेरे नए हैं तो मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब, बेल नोटिफिकेशन ऑन करके रखें तक। और दोस्तों कोई भाई Zomato में ज्वाइन करना चाहे तो उनके साथ यह वीडियो शेयर करें और उनको joining bonus के बारे में बताएं ताकि वो जो joining fees Zomato को दें उसको रिटर्न ले सकें और बाद में उनको कोई दिक्कत ना हो। और दोस्तों Zomato कंपनी को कैसे ज्वाइन करना है उसके रिगार्डिंग मैंने अपने चैनल में एक फुल वीडियो डाल रखी है, जिसको देखकर आप आसानी से जो Zomato का ऐप है उसमें आसानी से रजिस्टर कर पाएंगे। तो उसका लिंक मैंने आई बटन में दिया है और डिस्क्रिप्शन में भी दिया है, वहाँ से जाके उस वीडियो को देख सकते हैं और Zomato की आईडी एक्टिवेट करा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, चलता हूँ, मिलूँगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिए।